दोस्तों, कल मुझे office में एक टास्क मिला और शाम पांच बजे तक मैंने उसको लगभग कंप्लीट कर लिया, लेकिन उसमें कुछ अपडेट्स बच गए, इसलिए मैं उसे पेन ड्राइव में डाल करके घर ले आया और रात भर लगकर मैंने उसे कंप्लीट किया। लेकिन आज जब मैं office पहुंचा तो मैंने देखा कि मैं पेन ड्राइव में डाटा कॉपी करना भूल गया और मुझे वो पूरा काम जो मैंने घर पर किया था वह दोबारा करना पड़ा। शायद ऐसा आप लोगों के साथ भी हुआ होगा, लेकिन अब नहीं होगा। कैसे, जानने के लिए देखते हैं आज का ये video. नमस्कार दोस्तों, मैं राजेंद्र भास्कर स्वागत करता हूं आपका R Kay Educational YouTube channel में।
से पहले मिल सके। दोस्तों अगर अभी तक
तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे Google Drive के द्वारा आप ये सब कर सकते हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि यह तो हमें भी पता है कि Google Drive में जाकर के न्यू पर जाकर के फाइल अपलोड, फाइल अपलोड पे जाकर के हम फाइल को क्या करते हैं, अपलोड करते हैं। उसमें हमने जो भी वर्क किया था वो वर्क करके हमने फाइल को अपलोड कर दी। फाइल अपलोड होने के बाद घर पे जाकर के घर के computer में उस फाइल को हम क्या करते हैं, download करके कर सकते हैं। लेकिन आज मैं जो आपको बताऊंगा उसमें इतनी मेहनत नहीं करनी है, आपके पास वह ऑटोमेटिक होगा। कैसे, चलिए देखते हैं। लेकिन आज मैं जो आपको बताऊंगा वह बताऊंगा Google Drive का ही, लेकिन उसमें आपको इतनी मेहनत करने की जरूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिक अपडेट होगा। वो कैसे होगा देखते हैं, चलिए देखिए दोस्तों। इसके लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम कहाँ जाएंगे, हमारे वेब ब्राउजर पेज के अंदर जाएंगे और वहां पे हमने हमारा ईमेल लॉगिन कर रखा है। लॉगिन करने के बाद देखो थोड़ा सा हम स्क्रीन को जूम कर लेते हैं और जूम करने के बाद देखो यहाँ पे राइट कॉर्नर के अंदर देखिए यहाँ पे हमारा ईमेल दिखा रहा है, यहाँ पे हमारा ईमेल अकाउंट दिखा रहा है। उसके पास में देखो डॉट के जो साइन आए हुए हैं, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, गूगल एप्स लिखा हुआ है। इन गूगल एप्स के ऊपर हम क्लिक करते हैं, ये देखो हमारा नीचे क्या मिल गया हमें, Google Drive मिल गया हमें। Google Drive को हम क्लिक करते हैं, Google Drive पर क्लिक करते हैं, ये देखो हमारे पास Google Drive ओपन हो चुका है। स्क्रीन को थोड़ा छोटा कर देते हैं। ये देखो हमारे पहले से कुछ अपलोड किए हुए पेज हैं, इनको एक बार हम डिलीट कर देते हैं। यहाँ से देखो रिमूव कर दिया। अभी देखो पूरा ब्लैंक हो चुका है। अब देखो अब हम क्या करेंगे, अब हमें क्या करना है, हमें फाइल को अपलोड नहीं करना है, हमें उसका एक फोल्डर बनाना है स्क्रीन के ऊपर। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, देखो उसके लिए हम यहाँ पर जाएंगे ऊपर, यहाँ पे देखो सेटिंग लिखी हुई है, सेटिंग के ऊपर क्लिक करते हैं और ये हमें क्या मिला, सेटिंग्स मिली है। उसके नीचे गेट ड्राइव for desktop और कीबोर्ड शॉर्टकट। तो हमें कीबोर्ड शॉर्टकट नहीं चाहिए, क्या चाहिए, डेस्कटॉप के ऊपर एक फोल्डर चाहिए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, get drive for desktop click किया। क्लिक करने के बाद में देखो कुछ इस तरीके का इंटरफेस हमारे सामने आया है और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, download drive for desktop, कि एक डेस्कटॉप के लिए आप जो ड्राइव download करना चाहते हो वो यहां से आप कर सकते हो। तो हमने इसके ऊपर क्लिक किया। क्लिक करते ही देखो यहाँ पे हमें दिखा रहा है कितना, 293 एमबी, मतलब दो सौ तिरानवे एमबी की फाइल है जो कि download हो रही है। एक बार ये download हो जाती है तब तक हम देखते हैं। ये देखो फाइल हमारी download हो चुकी है। अब हम कहाँ जाएंगे, डाउनलोड फोल्डर के अंदर जाएंगे और वहां से इस फाइल को क्या कर लेंगे, डबल क्लिक करेंगे फाइल के ऊपर। यस करने के बाद देखो तो पीछे वाले को हटा देता हूं मैं। ये देखो थोड़ा सा जूम करते हैं, यहाँ पे आपके सामने क्या आया हुआ है, add an application shortcut to your desktop, कि आपकी डेस्कटॉप के ऊपर इसको ऐड करना है क्या, यस हमें करना है। तो इसको हमने क्लिक कर दिया और क्या कर देंगे, इंस्टॉल कर देंगे। अब ये देखो कुछ एक सेकंड्स का टाइम लेगा इंस्टॉलेशन के अंदर। ये देखो Google Drive successfully installed, Google Drive हमारा क्या हो चुका है, इंस्टॉल हो चुका है। इसको हम क्या कर देंगे, क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद हम कहाँ जाएंगे, अब देखो अब हम कहाँ जाएंगे, थोड़ा सा स्क्रीन को जूम करते हैं और यहाँ जाएंगे। देखो ये नीचे राइट कॉर्नर में एरो का साइन है, इसके ऊपर क्लिक करते हैं। ये देखो Google Drive हमारा मिल गया यहाँ पे, इसके ऊपर क्लिक करते हैं। क्लिक करते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस हमारे सामने आया है, जिसपे हम कहाँ जाएंगे, सेटिंग्स पे जाएंगे। क्या मिला वहां पर हमें, प्रेफरेंस हमें मिला है। प्रेफरेंस पे हम क्लिक करते हैं और ये देखो कुछ इस तरीके का हमारे पास आया है इंटरफेस, जिसमें हम क्या करेंगे, हमें एक फोल्डर बनाना है। कहाँ पे, स्क्रीन के ऊपर। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर my computer देखो सेलेक्ट है, यहाँ पे हम क्या करते हैं, ऐड फोल्डर। फोल्डर हमें ऐड करना कहाँ पे, डेस्कटॉप के ऊपर। यहाँ से हमने डेस्कटॉप को सिलेक्ट कर लिया और यहाँ से देखो हम फोल्डर बना देते हैं एक। इस नाम का फोल्डर बनाएंगे, जैसे आप चाहे अपने नाम का भी बना सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे बना दिया आर ए, देखो कैपिटल में कर देता हूँ आर ए जे, राज नाम का मैंने एक फोल्डर बना दिया और उस फोल्डर को क्या किया मैंने, सेलेक्ट कर लिया। और फिर यहाँ से क्या करते हैं, सेलेक्ट फोल्डर, और ये देखो ये हमारा बन चुका है। हम इसको क्या कर देते हैं, यहाँ से डन कर देते हैं। अब क्या करते हैं, इसको सेव कर देते हैं। सेव करने के बाद में यहाँ से इसको क्लोज कर देते हैं। ये देखो हमारा डेस्कटॉप पे फोल्डर बनके तैयार हो चुका, जो कि बिल्कुल क्या है, एम्प्टी है। अब हम क्या करते हैं, इस फोल्डर के अंदर कुछ एक फाइलें कॉपी कर देते हैं। जैसे यहाँ से हमारे पास कुछ फाइलें पड़ी हैं, वो हम क्या करते हैं, जैसे इन फाइलों को हम यहाँ से कॉपी करते हैं और कहाँ पे, इस फोल्डर के अंदर हमारे पेस्ट कर देते हैं। अब ये देखो ये जो फाइलें आई है हमारे पास, जैसे अब हम इसके अंदर क्या करते हैं, अपना नाम लिख देते हैं। जैसे चैनल का नाम लिख देता हूं मैं यहाँ पे R Kay Educational, ये हमने लिख दिया। और इसको देखो थोड़ा सा मैं यहाँ से साइज बढ़ा देता हूं और इसको बोल्ड कर देता हूं, अंडरलाइन कर देता हूं, इटालिक कर देता हूं और इसको कंट्रोल ई से मैं इसको क्या कर देता हूं, सेंटर अलाइनमेंट कर देता हूं इसका। ये देखो इतना करके कंट्रोल एस से इसको मैंने सेव कर दिया। अब ये देखो ये हमें कहाँ मिलना चाहिए, हमारे जो दूसरे कंप्यूटर है उसके अंदर भी हमें यह है मिलना चाहिए, क्योंकि जैसे ही हम इसके अंदर अपडेट करते हैं Google Drive के अंदर पूरा डाटा क्या हो जाता है, सिंक हो जाता है। फिर हम क्या करेंगे, यही प्रोसेस हम क्या करेंगे, हमारे दूसरे कंप्यूटर के ऊपर जाकर के करेंगे। कैसे, देखिए चलो हम अब क्या करते हैं, अब हम हमारे दूसरे कंप्यूटर के ऊपर चलते हैं। देखिए अब हम हमारे दूसरे कंप्यूटर पे पहुंच चुके हैं। ये हमारा दूसरा कंप्यूटर है जिसके अंदर विंडो 8 चल रही है। इसके अंदर हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम वेब ब्राउजर पेज को ओपन करेंगे। वेब ब्राउजर पेज को ओपन करते ही देखो यहाँ पे हमारी ईमेल आईडी लगी हुई है, इसको हम लॉगिन करते हैं। देखो लॉगिन करने के बाद यहाँ पे हम हमारे पासवर्ड एंटर करते हैं, डोंट सेव कर देते हैं। देखो इसको, ये देखो हमारी ईमेल आईडी लॉगिन हो रही है। ये देखो हमारी ईमेल आईडी लॉगिन हो चुकी है। अब हम कहाँ जाएंगे, यहाँ पे राइट साइड के अंदर जाएंगे, कहाँ पे, गूगल ऐप्स के अंदर जाएंगे और यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही देखो नीचे हमारा क्या मिल गया, Google Drive मिल चुका हमें। Google Drive पे देखो हमने क्लिक किया, Google Drive ओपन हो रहा देखो हमारा धीरे धीरे। ये देखो हमारा Google Drive ओपन हो चुका है। इसके अंदर देखो, इसके अंदर पहले से देखो वहां से अपलोड की हुई है, आप चाहो तो इनको क्या कर सकते हो, यहाँ से रिमूव भी कर सकते हो, ठीक है। अगर नहीं करना चाहो तो कोई दिक्कत नहीं। हम कहाँ जाएंगे, यहाँ पे देखो राइट कॉर्नर के अंदर जाएंगे और हमें क्या मिल रहा है, वहां पे सेटिंग का ऑप्शन मिल रहा है। सेटिंग पे क्लिक करते ही देखो थोड़ा सा स्क्रीन को जूम करता हूँ, ये देखो गेट ड्राइव फॉर डेस्कटॉप, कि डेस्कटॉप के लिए ड्राइव चाहिए आपको, यस, हमने इसको क्लिक कर दिया। क्लिक करते ही देखो हमारे पास कुछ इस तरीके का इंटरफेस आता है। स्क्रीन को थोड़ा सा छोटा करता हूं। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, डाउनलोड ड्राइव फॉर डेस्कटॉप पे हम क्लिक करेंगे। ये देखो हमारी फाइल डाउनलोड होना स्टार्ट हो गई, 293 मतलब दो सौ तिरानवे एमबी की फाइल है। ये देखो हमारी फाइल डाउनलोड हो चुकी है। देखिए अब हम कहाँ जाते हैं, अब हम जाते हैं दिस पीसी पे और दिस पीसी से कहाँ जाएंगे, डाउनलोड पे जाएंगे। ये देखो हमारा Google Drive सेटअप यहाँ पे डाउनलोड है। अब यहाँ से हम डबल क्लिक करके इसको ओपन करते हैं। ये देखो यहाँ से येस कर देते हैं और यहाँ से ये हमें पूछ रहा, देखो थोड़ा सा मैं स्क्रीन को जूम करता हूँ, ये देखो अब यहाँ से इसको क्या करते हैं, क्लिक करते हैं और क्या करते हैं, इंस्टॉल कर देते हैं। अब ये देखो कुछ एक सेकंड में इंस्टॉल हो जाएगी फाइल। ये देखो हमारी फाइल इंस्टॉल हो चुकी है। पीछे वाली फाइल को हम काट देते हैं, देखो यहाँ से अब इसको क्लोज कर देते हैं हम। अब हम कहाँ जाएंगे, देखो यहाँ पे Google Drive हमारा क्या हो चुका है, इंस्टॉल हो चुका है। अब Google Drive के ऊपर हम क्या करेंगे, डबल क्लिक करते हैं। देखो डबल क्लिक करते ही देखो हमारा Google Drive खुल चुका है। ये देखो यहाँ से हम क्या करेंगे, अदर कंप्यूटर के ऊपर क्लिक करेंगे। ये देखो फिर उसके बाद में क्या है हमारा माई कंप्यूटर, माई कंप्यूटर के ऊपर भी हमने क्लिक किया है। देखो फिर आ चुका हमारा क्या, राज के नाम से फोल्डर आ चुका है, जो कि हमने वहां पे किस नाम से बनाया था हमारे पहले वाले कंप्यूटर में, राज के नाम से ही बनाया था। तो यहाँ पे राइट क्लिक करते हैं और देखो नीचे आते हैं, नीचे आपको क्या मिला हुआ है, क्रिएट शॉर्टकट। तो इसका एक शॉर्टकट तैयार कर देते हैं, कहाँ पे, डेस्कटॉप पे। ये देखो do you want the shortcut to be placed on the desktop instead. ये देखो ये बोल रहा है कि आपके डेस्कटॉप के ऊपर शॉर्टकट बनाना है, तो आप यहाँ पे क्या करोगे, यस। ये देखो यस करते हैं हमारा शॉर्टकट बनके तैयार हो चुका है डेस्कटॉप के ऊपर। अब हम इसको क्या क्लोज कर देते हैं और ये देखो हमारा डेस्कटॉप के ऊपर शॉर्टकट हमें मिल चुका है। अब हम इसके ऊपर क्या करते हैं, डबल क्लिक करते हैं। देखो दोनों फाइल आ चुकी है, इसको हम ओपन करते हैं, देखो आ चुकी। अब हम क्या करते हैं, अब हम देखो इसके नीचे वाली लाइन में आते हैं और यहाँ पे हम हमारा क्या करते हैं, नाम एंटर करते हैं। देखो जैसे my name is R A J E N D R A, देखो ये लिख के मैंने इसको क्या कर दिया, सेव कर दिया कंट्रोल एस से। अब सेव करने के बाद में हमारा ये देखो पूरा कंप्लीट हो चुका काम। अब वापस हम कहाँ जाएंगे, हमारे पहले वाले पीसी पे जाएंगे और वहां पे देखेंगे क्या ये हमने यहाँ पर जो सेव किया वो ऑटोमेटिक वहां हुआ है या नहीं हुआ है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, इसको क्लोज कर देते हैं। ये देखो दोस्तों अब हम वापस हमारे पहले वाले कंप्यूटर पे आ चुके हैं। ये देखिए हमारा यहाँ पे Google Drive क्या हो रहा है, ऑटोमेटिक सिंक हो रहा है। ये देखो, देखो मैं इसको थोड़ा जूम करता हूँ, ये देखो क्या बता रहा है आपको, Google Drive is trying to sync. ये Google Drive क्या कर रहा है, ट्राई कर रहा है हमारे क्या डाटा को सिंक करने की। अब देखो हम कहाँ जाते हैं, हमारे फोल्डर के अंदर जाते हैं। देखो राइट का साइन लग गया ना, अब वहां से सिंक होते ही अब यहाँ पे इसको ओपन करते हैं और देखो इस फाइल को खोलते हैं। ये देखो हमने कहीं पर भी उसको अपलोड नहीं किया था, सिर्फ वहां क्या किया था हमने सेव किया था। सेव करते ये देखो यहाँ भी वो चीज आ चुकी है आपकी, क्योंकि अब हमारा जो Google Drive वो क्या कर रहा है, ऑटोमेटिक डाटा को क्या कर रहा है, सिंक कर रहा है। तो दोस्तों आप लोगों ने देखा आज कि हम क्या कर रहे थे, हम Google Drive के द्वारा पहले कर रहे थे। आज हम Google Drive से हमने क्या मांग लिया, एक फोल्डर ही मांग लिया, जिससे हम बार बार हमें Google Drive पे जाने की या ईमेल लॉगिन करने की आवश्यकता नहीं पड़ रही है। यहीं पे हमारी फाइल के अंदर हम कुछ भी लिख करके उसको सेव करते हैं, वो ऑटोमेटिक कहां पहुंच जाता है, हमारे दूसरे कंप्यूटर के ऊपर, जहां पे हमने Google Drive के द्वारा हमारा जो फोल्डर बनाया हुआ है उसके अंदर ऑटोमेटिक डाटा क्या हो रहे हैं, हमारे सिंक हो रहे हैं। I think दोस्तों आपके इस video के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। फिर भी अगर आपको लगता है कि आपके किसी टॉपिक में या किसी पर्टिकुलर ऑप्शन के अंदर आपके कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा। अगर दोस्तों आपको video अच्छा लगा तो प्लीज इसको लाइक जरूर कीजिए और जितना हो सके इसको शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। साथ आने वाले बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए, जिससे हमारे आने वाले video का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।